हेलो फ्रेंड्स, देख रहे हैं आप NEXT nine news में आप सभी की होस्ट तृप्ति आज आप सभी का एक बार फिर से बहुत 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 स्वागत करती हूं हमारे चैनल में। आज इस स्पेशल प्रोग्राम में हम बात करने वाले हैं शाहरुख खान की वाइफी और आप सबकी फेवरेट, बॉलीवुड ही नहीं बल्कि पूरे इंडिया की मोस्ट पावरफुल वुमेन्स में शुमार international star interior designer Gauri Khan के बारे में। गौरी खान शाहरुख की वो लव एट फर्स्ट वाली लव एट फर्स्ट साइट वाली लेडी लव, जिन्हें पहले ही दफा देखने के बाद शाहरुख ने अपना दिल दे दिया था। जिस गौरी खान को हमेशा प्यार देने वाले शाहरुख ने कभी अपनी जिंदगी से बाहर नहीं जाने दिया। जिस गौरी खान के आने के बाद शाहरुख की जिंदगी में सिर्फ और सिर्फ सफलता की ऊंचाइयां आगे बढ़ती ही चली गई और ऊंचाइयों की कदम बढ़ाते ही चले गए। उस गौरी खान को अपना लकी चार्म शाहरुख तो मानते हैं, क्योंकि गौरी खुद काफी टैलेंटेड होने के बावजूद अपनी मोहब्बत अपने हमसफर शाहरुख का साथ देकर उन्हें आगे बढ़ने के लिए हमेशा प्रेरित करती है। उस गौरी ने हाल ही में जो सहा है इससे हर कोई वाकिफ है। एक माँ का दिल ही जानता है कि एक बेटे को जेल के अंदर, सराखों के अंदर ना सिर्फ दिन रात भूखे प्यासे रह के बिना सोए रहते हुए देखकर भी लाचारी का सामना करना कितना तकलीफदेह हो सकता है। आर्यन के ड्रग मामले की वजह से गौरी के लिए भूख प्यास मानो क्या होता है कुछ भी उन्हें याद नहीं था, क्योंकि वो पूरी तरह से अपने बेटे को घर में देखने के लिए एक एक मिनट का इंतजार कर रही थी। तीस अक्टूबर की तारीख को आर्यन घर लौटे और दिवाली की तैयारियां तो उसी दिन से शुरू हुई मन्नत में। दोस्तों, मन्नत जिसे दुल्हन की तरह सजाया गया, उस मन्नत में गौरी शाही अंदाज में बॉलीवुड की कई सितारों के साथ पार्टी पहले भी कर चुकी है। आइए जरा देखिए कैसे salman khan भी उस पार्टी का हिस्सा रहे हैं, जहां पर शाहरुख गौरी ने बॉलीवुड में अपने सभी फ्रेंड्स, लगभग सभी फ्रेंड्स को इनवाइट किया और सब उनके इनविटेशन का मान भी रखते नजर आए। देखिए वीडियो।
शाहरुख खान के परिवार के लिए दिवाली का त्यौहार हमेशा बहुत खास रहा है। शाहरुख अपनी दिवाली में अपने फैंस के बीच काफ़ी इंजॉय करते नजर आए हैं। शाहरुख खान का स्टार्स के साथ, बॉलीवुड के बड़े स्टार्स के साथ दिवाली खास रहा है। शाहरुख की दिवाली पार्टी में बॉलीवुड के अमूमन दिग्गज शामिल होते रहे हैं, लेकिन अपनी पत्नी गौरी के साथ शाहरुख इस दिवाली पर भी बहुत स्पेशल मोमेंट शेयर कर रहे हैं, क्योंकि आर्यन खान ड्रग मामले में जो पच्चीस दिन जेल में रहे वो वापस घर लौट चुके हैं। ऐसे में गौरी और शाहरुख के घर में होने वाली दिवाली से आपको रूबरू कराना चाहेंगे।
दरअसल शाहरुख और गौरी के घर पर जो दिवाली होती है वो बहुत स्पेशल होती है, ये बिल्कुल सच है। वजह इसकी ये है कि शाहरुख और गौरी दिवाली को और स्पेशल जो है सो बनाते हैं अपनी खुशियों में बाकी लोगों को जोड़कर। तस्वीर देख सकते हैं अपनी पत्नी के साथ पठानी लुक में शाहरुख खान दिवाली बैश के मौके पर कैसे नजर आए सज धज कर। तो वही दूसरी तरफ गौरी खान की ही नहीं बल्कि काजोल भी शाहरुख के साथ दिवाली की इस पार्टी का हिस्सा जब बनी तो कितनी खुश नजर आई। दिवाली पर शाहरुख और गौरी के घर पर जब पार्टी हुई थी मन्नत में तो कटरीना कैफ और आलिया भट्ट भी जिस तरह के ड्रेस में नजर आई थी, ब्लैक अटायर में, ब्लैक ड्रेस के इस थीम को फॉलो करती भी बहुत लाजवाब नजर आई थी। गौरी खान इस पार्टी में बिल्कुल प्रिंसेस, बिल्कुल क्वीन नजर आई थी। और तो और इस पार्टी का हिस्सा salman khan से लेकर प्रीति जिंटा भी हुए थे। इस पार्टी में शामिल करीना कपूर खान से लेकर बॉलीवुड के वो सब कलाकार थे जो कि शाहरुख और गौरी के बहुत ही ज़्यादा करीब रहे हैं। शिल्पा शेट्टी भी राज कुंद्रा के साथ दिवाली के इस बैश के मौके पर पहुंची थी। और ये देखिए आप तस्वीरें कितनी ज़्यादा वायरल हुई थी ये, जिसमें शाहरुख और गौरी अपनी फैमिली के साथ हैं और रॉयल्टी इनकी तस्वीरों में साफ दिखाई दे रही है। इनके रॉयल लव की जो चर्चा क्यों होती है इसकी वजह सामने आई है, क्योंकि सच में शाहरुख और गौरी जो है अपनी फैमिली के साथ इस त्यौहार को और स्पेशल बनाते हैं जब बॉलीवुड इंडस्ट्री के बाकी कलाकार को भी इनवाइट करते हैं। शाहरुख और गौरी इस त्यौहार पर कभी कोई कमी नहीं रखते नजर आते हैं। इस साल भले ही लाइमलाइट से दूरी शाहरुख ने बनाई हो, उनके बेटे ने बनाई हो, लेकिन इसकी बॉलीवुड इंडस्ट्री उनका दीवाना है और ये सब अच्छी तरह से जानते हैं। वेल, आपको यकीन भले ना हो लेकिन आप ये तस्वीरें ज़रूर देख सकते हैं दिवाली पार्टी की। करण जौहर से लेकर आलिया भट्ट, रणबीर कपूर से लेकर इस मौके पर सिद्धार्थ रॉय कपूर से लेकर अर्जुन कपूर, और तो और देखा गया है अर्जुन कपूर के अलावा वरुण धवन तक को इस तरह से जो है सो एंजॉय करते हुए ये स्पेशल मोमेंट नज़र आ रहे हैं शाहरुख और गौरी के दीवाने। और इस बारे में भी आपको बताना चाहेंगे हमारी इस रिपोर्ट में। इसके अलावा शाहरुख अपनी बेटी सुहाना और बेटे अब्राम के साथ भी इस पार्टी को बहुत एंजॉय करते हैं। ये अगर आप तस्वीरें देख रहे हो तो गौरी खान की फ्रेंड्स भी गौरी और शाहरुख की दिवाली पार्टी में अक्सर शामिल होती रही हैं। गौरी शाहरुख जो है दिवाली पार्टी में अपने सभी फ्रेंड्स को अपने घर पर इनवाइट करते हैं। करीना कपूर खान से लेकर अमृता अरोड़ा तक, मलाइका अरोड़ा से लेकर जो है सो नताशा पूनावाला से लेकर सीमा खान तक दिवाली पार्टी का हिस्सा हर साल बनते हैं, क्योंकि इनके बीच के स्पेशल बॉन्ड कभी एक दूसरे के साथ कम नहीं हुई है।
जी हाँ, इसके अलावा दिवाली पार्टी की बात हो रही है, शाहरुख खान और गौरी खान के घर होने वाली दिवाली पार्टी की बात हो रही है। तो देखिए काजोल के साथ शाहरुख की दिवाली मस्ती भरी। वहीं आप देख सकते हैं विक्रम डिज़ाइनर विक्रम, अमृता और तो और करिश्मा कपूर से लेकर कृति सेनन, सिद्धार्थ मल्होत्रा, मनोज वाजपेयी तक, अमृता अरोड़ा तक, आलिया रण और कटरीना कैफ तक सबने दिवाली बैश में हिस्सा लिया। सिर्फ salman khan के जिगरे यार वन ओनली शाहरुख खान के से लिए, ये कहकर आपको हम बताना चाहेंगे हमारी इस रिपोर्ट में। तो वहीं आपको ये बताना चाहेंगे हमारी इस रिपोर्ट में कि इस साल शाहरुख खान के घर पर की दिवाली जो है थोड़ी सी जो है सो अलग हो रही है, क्योंकि शाहरुख ने मन्नत को दिवाली की तरह अभी ही सजा दिया है। आर्यन खान की बातचीत अपने फ्रेंड से नहीं है तो दिवाली के मौके पर वो अरबाज से नहीं मिल सकते हैं। वैसे आपको बताना चाहेंगे शाहरुख की मैनेजर पूजा डडलानी है, जिन्होंने पैसे दिए थे आर्यन खान को बचाने के लिए और इसे रिटर्न भी नहीं किया गया पूजा डडलानी को। इस तरह की खबरें भी आई। शाहरुख खान को लेकर ये चिंता वाली खबर है, क्योंकि अगर इस तरह से खबरें आएगी तो वाकई में तकलीफ होगी। वैसे आपको बताना चाहेंगे ये भी हमारी इस रिपोर्ट में स्पेशल मोमेंट की बात हो रही है। तो शाहरुख और गौरी को लेकर और भी खबरें आई हैं कि बर्थडे भी शाहरुख ने बहुत प्राइवेटली एंजॉय किया है। शाहरुख खान जो ट्विटर पर अक्सर शेयर करते हैं, अपनी बात रखते हैं, उन्होंने सोशल मीडिया पर कुछ बात रखी। Sir please help me ask a girl to prom. Shahrukh Khan ने कहा if I had ask even one won't get it, no idea, यानी कि प्रोम के बारे में मैं नहीं पूछ सकता। वहीं आपको बताना चाहेंगे शाहरुख खान के बारे में ये भी बिल्कुल सच है कि कटरीना कैफ ने कहा शाहरुख खान के बारे में कि क्या कहा जाए कि वर्ड्स नहीं है, शाहरुख खान को डिफाइन नहीं किया जा सकता, वो जैसे हैं अपने आप में परफेक्ट है। ये आपको तो वहीं आपको ये बताना चाहेंगे शाहरुख खान के बारे में कि तो ट्विटर पर तो शाहरुख को खूब प्यार मिल रहा है और तो और शाहरुख खान जो है बॉलीवुड की तरफ फिर से ट्रैक पर लौट रहे हैं, क्योंकि आने वाली फिल्म उनकी पठान है। बुर्ज खलीफा में शाहरुख के बर्थडे को ट्रिब्यूट बनाने के लिए जो है सो स्पेशल उन्हें thanks करने के लिए जो है बुके को इस तरह से बांधा गया, मानो कि बहुत स्पेशल शाहरुख खान का है। और तो और ऐसे मौके पर ये भी बताया जाता है कि चीज़ें हाथ से निकल जाती हैं। वैसे शाहरुख खान के बर्थडे को पब्लिक इवेंट बनाने में भी देर नहीं लगती। लोग इसे पब्लिक इवेंट बनाते हैं तो दिवाली को भी पब्लिक इवेंट बनाएंगे लोग, लोगों का कहना है। इसीलिए तो बहुत स्ट्रिक्ट है शाहरुख अपने बेटे को लेकर अभी फिलहाल। और ये भी सच है कि इसकी वजह वजह सिर्फ यही नहीं कि दिवाली से पहले क्या हुआ शाहरुख खान के साथ उनके घर पर, बल्कि वजह ये भी है कि मैं भी उससे काफ़ी अटैच्ड हो गई हूँ। NEXT9news से तृप्ति की रिपोर्ट।
तो दोस्तों आपने देखा ही कि शाहरुख और गौरी की आलीशान बंगले में यानी कि मन्नत में दिवाली बैश कितना शानदार रहा है। बच्चन फैमिली की तरह ही खान फैमिली की दिवाली पार्टी भी उतने ही लाजवाब तरीके से रही है, जहां पर अमीमन अमूमन बॉलीवुड सेलिब्रिटीज पहुंचते हैं। वैसे तो शाहरुख और गौरी ने बॉलीवुड में सितारों के बीच कभी भी जो है सो कंपैरिजन नहीं किया, लेकिन सलमान की बात ही अलग है। सलमान को अपना भाई दिल से स्वीकार करने वाले शाहरुख ने सलमान को गिफ्ट्स भी दिए। क्या आपको मालूम है कि मर्सिडीज गिफ्ट में दिया गया था शाहरुख की तरफ से सलमान को? सलमान इसलिए शाहरुख की हर मुसीबत में उनके साथ खड़े भी रहते हैं। इसी तरह से बॉलीवुड के तमाम सितारों के बीच एक्ट्रेस ना होकर भी गौरी शाही अंदाज में सबसे अनोखी नजर आई। फिलहाल वक्त हो गया है इजाजत लेने का। देखते रहे बी टाउन की हर खबर NEXT nine news के साथ। नमस्कार।